ऐतिहासिक व्यक्तित्व। मक्खली गोसाल। मक्खली गोसाल के जन्म और जीवन यापन के बारे में जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में कुछ जानकारी है, जिसके अनुसार उनके पिता का नाम मखली और माता का नाम भद्रा था। मक्खली गोसाल के बारे में कोई भी प्राथमिक और प्रामाणिक स्रोत उपलब्ध नहीं है। मक्खली गोसाल और आजीवक संप्रदाय की जानकारी के लिए इतिहासकार पूरी तरह से जैन आगम के भगवती सूत्र और बौद्ध ग्रंथ दीघ निकाय के समन्वफल सुत्त तथा मौर्ययुगीन बराबर गुफाओं में प्राप्त शिलालेखों पर निर्भर हैं, जिनमें मक्खली गोसाल और उनके आजीवक अनुयायियों को महावीर और बुद्ध से निम्नतर बताते हुए उनकी खिल्ली उड़ाई गई है। तब भी इतिहासकारों में इस बात पर विवाद नहीं है कि मक्खली गोसाल के आजीवक संप्रदाय और दर्शन का प्रभाव व प्रचलन पहली सदी तक संपूर्ण भारत में व्यापक रूप से था। प्रमुख तथ्य, जैन परंपरा के अनुसार मक्खली मंख से बना है। मंख एक ऐसा समुदाय था जिसके सदस्य चारण या भाट जैसा जीवन यापन करते थे। जैन साहित्य के अनुसार मक्खली हाथ में मूर्ति लेकर भटका करते थे, इसीलिए जैनों और बौद्धों ने उन्हें मक्खली पुत्र गोशाल कहा है। संस्कृत ग्रंथ दिव्यावदान में मक्खली को गोसाल मस्करी पुत्र कहा गया है। गोसाल श्रमण परंपरा से आए थे, क्योंकि जैन बौद्ध ग्रंथों में उनके पहले के कई आजीविकों का उल्लेख मिलता है। मक्खली गोसाल आजीवक मत के अंतिम तीर्थंकर थे। भारतीय दर्शन और इतिहास के अध्येताओं के अनुसार आजीवक संप्रदाय की स्थापना मक्खली गोसाल ने की थी। जैन और बौद्ध शास्त्रों ने आजीविकों के तीर्थंकर के रूप में मक्खली गोसाल का उल्लेख करते हुए उन्हें बुद्ध और महावीर का प्रबल विरोधी घोषित किया है। जैन बौद्ध शास्त्रों से ही हमें ये पता चलता है कि आजीवक मत को सुव्यवस्थित व संगठित रूप देने तथा उसे लोकप्रिय बनाने वाले एकमात्र तीर्थंकर मक्खली गोसाल थे। पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग एक सौ चौरासी से 148 बीसी ने शुंग वंश की स्थापना की। पुष्यमित्र शुंग मौर्य साम्राज्य का सेनापति था। पुष्यमित्र शुंग एक ब्राह्मण था। इसने अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में हत्या करके उत्तर भारत में शुंग वंश की स्थापना की। उसके बाद पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ किया और उत्तर भारत का अधिकतर हिस्सा अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया। पृष्ठ संख्या बयालीस। प्रमुख तथ्य। पुराणों के अनुसार पुष्यमित्र शुंग ने 36 वर्षों तक शासन किया था। पुष्यमित्र ने सेनानी की उपाधि धारण की थी।
पुष्यमित्र ने पाटलिपुत्र को राजधानी बनाए रखा तथा मौर्यों की प्रशासनिक प्रणाली को ही अपनाया। पुष्यमित्र शुंग के समय में भारत पर यवन अर्थात यूनानी आक्रमण हुआ। इसका पता गार्गी संहिता, मौर्योत्तर काल, महाभाष्य, मौर्योत्तर काल, मालविकाग्निमित्रम, गुप्तकाल ग्रंथों से चलता है। पुराणों के अनुसार पुष्यमित्र ने दो अश्वमेध यज्ञ किए थे। पुष्यमित्र के समय हुए यवन आक्रमणों में से एक यवन आक्रमण को उसके पौत्र वसुमित्र ने सिंधु नदी के तट पर असफल किया था। पुष्यमित्र के काल में पुष्यमित्र के पुत्र अग्निमित्र ने विदर्भ महाराष्ट्र के शासक यज्ञसेन, मौर्य शासक बृहद्रथ का संबंधी को पराजित कर विदर्भ के बड़े भूभाग पर अधिकार किया। पुष्यमित्र शुंग की राजधानी पाटलिपुत्र थी। पुष्यमित्र का साम्राज्य उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में बरार तक तथा पश्चिम में पंजाब से लेकर पूर्व में मगध तक फैला हुआ था। बौद्ध ग्रंथों तथा चीनी यात्री ह्वेनसांग के विवरण के अनुसार पुष्यमित्र बौद्धों का विरोधी था। उसने अशोक द्वारा बनाए गए चौरासी हज़ार स्तूपों को नष्ट करवाया। इन बौद्ध ग्रंथों के अनुसार पुष्यमित्र ने एक बौद्ध भिक्षु के सिर के बदले सौ स्वर्ण मुद्राएँ देने का आदेश दिया। बौद्ध ग्रंथों का ये वर्णन अतिशयोक्तिपूर्ण है, क्योंकि सांची व भरहुत स्तूप मध्य प्रदेश के एक बड़े स्तूप का निर्माण पुष्यमित्र के काल में हुआ तथा पुष्यमित्र के प्रशासन में अनेक बौद्ध शामिल थे। अतः नहीं कहा जा सकता कि ये ज़्यादा कट्टर था। प्रवरसेन प्रथम। प्रवरसेन प्रथम वाकाटक वंश के विंध्य शक्ति का पुत्र था। विंध्य शक्ति प्रारंभ में भारशिव नागों का सामंत था। विंध्य शक्ति का पुत्र एवं उत्तराधिकारी हरितिपुत्र प्रवरसेन, अर्थात प्रवरसेन प्रथम वाकाटक वंश का एकमात्र ऐसा शासक था जिसने सम्राट की उपाधि धारण की थी। इससे उसकी शक्ति और प्रतिष्ठा सूचित होती है। उसके समय में वाकाटक राज्य का विस्तार बुंदेलखंड से प्रारंभ होकर दक्षिण में हैदराबाद तक हुआ। प्रमुख तथ्य, सातवाहन साम्राज्य के विघटन के बाद प्रवरसेन पहला शासक था जिसने दक्षिण को एक शक्तिशाली राज्य स्थापित किया, जो शक्ति तथा साधन में अपने समय के किसी भी भारतीय राज्य से बड़ा था। प्रवरसेन प्रथम एक धर्मनिष्ठ ब्राह्मण था, जिसे सात प्रकार के यज्ञ अग्निष्टोम, अप्तोरियम, वाजपेय, ज्योतिष्टोम, बृहस्पति, षड्यस्क और अश्वमेध करने का श्रेय प्राप्त है। प्रवरसेन प्रथम के चार पुत्र थे, जो उसके समय में साम्राज्य के विभिन्न भागों के राज्यपाल बनाए गए थे। शक महाक्षत्रपों का अंत ही प्रवरसेन के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना है। गुजरात और काठियावाड़ के महाक्षत्रपों को प्रवरसेन ने चौथी सदी के प्रारंभ में परास्त किया था। प्रवरसेन की मृत्यु के बाद उन्होंने अपनी अलग अलग स्वतंत्र सत्ता स्थापित कर ली थी।
उसका ज्येष्ठ पुत्र गौतमी पुत्र उसी के काल में मर गया तथा दूसरे पुत्र बासीम ने एक दूसरी शाखा की स्थापना की, जिसने लगभग 525 ईस्वी तक राज्य किया था। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी खिलजी वंश का संस्थापक था। उन्होंने न तो आनुवांशिकता या चुनाव के आधार पर सिंहासन पर कब्जा किया और न ही ये एक साजिश का परिणाम था। जलालुद्दीन खिलजी ने अपनी शक्ति से सिंहासन पर कब्जा कर लिया। उसने 1290 से बारह तक शासन किया। प्रमुख तथ्य, जलालुद्दीन का परिवार लंबे समय से तुर्क सुल्तान की सेवा में था। अपनी योग्यता के आधार पर वह शाही अंगरक्षक के प्रमुख के पद तक पहुँचा। उसे तब समाना का गवर्नर नियुक्त किया गया था, जहाँ उसने मंगोलों के खिलाफ कई लड़ाइयाँ सफलतापूर्वक लड़ी थीं। कैकुबाद ने उन्हें शाइस्ता खान की उपाधि दी और उन्हें एरीज आई मुमालिक के रूप में नियुक्त किया। इस प्रकार जलालुद्दीन ने एक सक्षम सेनापति होने की प्रतिष्ठा का आनंद लिया और सुल्तान कैकुबाद के शासनकाल में सर्वोच्च सैन्य पद प्राप्त किया। उसने अंततः कैकुबाद की हत्या कर दी और सिंहासन पर कब्जा कर लिया। जलालुद्दीन खिलजी सत्तर साल की उम्र में एक परिपक्व उम्र में सिंहासन पर बैठा और उसके बुढ़ापे की कमजोरियों ने उसके व्यवहार और गतिविधियों को प्रभावित किया। उसने लड़ाइयों में रुचि खो दी, बेहद उदार और वो सहिष्णु बन गया और इस तरह एक शांति नीति अपनाई। न तो उनका व्यवहार और न ही उनकी महत्वाकांक्षाएँ सुल्तान के योग्य थीं। उसने उन परिस्थितियों के अनुसार काम नहीं किया जो एक बड़ी वजह साबित हुई जिससे उसकी हत्या हुई। जलालुद्दीन ने अपनी उदारता को चरम पर पहुँचाया। उन्होंने न केवल उन लोगों को माफ़ किया जिन्होंने उनके खिलाफ विद्रोह किया, बल्कि ठग और लुटेरे भी। उन्होंने विदेश नीति के मामलों में भी स्वभाव और कार्रवाई की अपनी कमज़ोरी का प्रदर्शन किया। जलालुद्दीन खिलजी पहला सुल्तान था जिसने विरोध करने वालों को भी सुलह करने की कोशिश की। वो एक सफल सेनापति था और उसने सुल्तान बनने से पहले कई मंगोल आक्रमणों को सफलतापूर्वक झेला था, लेकिन अपने राज्याभिषेक के बाद उन्होंने युद्ध और विजय की नीति को छोड़ दिया। उसका व्यवहार उनके दुश्मनों के साथ भी सबसे उदार था और उन्हें आतंकित करने के बजाय उन्होंने उनकी सहानुभूति पर जीत हासिल करने की कोशिश की। जलालुद्दीन खिलजी कायर नहीं था, लेकिन उसकी शांति और दया की नीति चरम पर पहुँच गई थी। ये उसकी कमज़ोरी बन गई जो राज्य के हित में नहीं थी। एक व्यक्ति के रूप में उनकी उदारता सराहनीय थी, लेकिन एक सुल्तान के रूप में इसने अपनी रईसों के बीच अपनी क्षमताओं के बारे में गलतफहमी पैदा की। युद्ध और रक्तपात के प्रति उनकी अनिच्छा ने दिल्ली सल्तनत की प्रतिष्ठा को गिरा दिया।
जलालुद्दीन निश्चित रूप से एक धार्मिक, दयालु और पवित्र व्यक्ति था, लेकिन एक सुल्तान के रूप में वो असफल रहा। अपने वफादार रईसों द्वारा उसे बार बार चेतावनी दी गई थी, लेकिन वो अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बिछाए गए जाल में फंस गया और अंत में उसे मौत के घाट उतार दिया गया। हालाँकि उनका शासनकाल असंगत था, लेकिन खिलजी वंश का संस्थापक होने के नाते जलालुद्दीन खिलजी के शासन ने इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान पाया है। पृष्ठ संख्या तैतालीस। महाराजा छत्रसाल। बुंदेलखंड के शिवाजी के नाम से प्रख्यात छत्रसाल भारत के मध्य युग के एक प्रतापी योद्धा थे, जिन्होंने मुगल शासक औरंगज़ेब से युद्ध करके बुंदेलखंड में अपना राज्य स्थापित किया और महाराजा की पदवी प्राप्त की। पृष्ठ संख्या तैतालीस। प्रमुख तथ्य। झांसी के पास उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की विशाल सीमाओं में फैली बुंदेलखंड में 3 जून सोलह को चंपत राय और लाल कुंवर के घर में छत्रसाल का जन्म हुआ था। चंपत राय सदा अपने क्षेत्र से मुगलों को खदेड़ने के प्रयास में लगे रहते थे। छत्रसाल के पिता चंपत राय जब मुगल सेना से घिर गए तो उन्होंने अपनी पत्नी रानी लाल कुंवरी के साथ अपने ही कटार से प्राण त्याग दिए, किंतु मुगलों को स्वीकार नहीं किया। छत्रसाल उस समय चौदह वर्ष की आयु के थे। अपने बड़े भाई अंगद राय के साथ वो कुछ दिनों मामा के घर रहे, किंतु उनके मन में सदैव मुगलों से बदला लेकर पितृ ऋण से मुक्त होने की अभिलाषा थी। बालक छत्रसाल मामा के यहाँ रहता हुआ अस्त्र शस्त्रों का संचालन और युद्ध कला में पारंगत होता रहा। दस वर्ष की अवस्था तक छत्रसाल कुशल सैनिक बन गए थे। अंगद राय ने जब सैनिक बनकर राजा जयसिंह के यहाँ कार्य करना चाहा तो छोटे भाई छत्रसाल को ये सहन नहीं हुआ। छत्रसाल ने अपनी माता के कुछ गहने बेचकर एक छोटा सा सैनिक दल तैयार करने का विचार किया। छोटी सी पूंजी से उन्होंने 30 घुड़सवार और तीन पैदल सैनिकों का एक दल बनाया और मुगलों पर आक्रमण करने की तैयारी की। 22 वर्ष की आयु में छत्रसाल युद्ध भूमि में कूद पड़े। गुरु प्राणनाथ के मार्गदर्शन में छत्रसाल ने अपनी वीरता से, चातुर्यपूर्ण रणनीति से और कौशल से विदेशियों को परास्त किया था। प्राणनाथ छत्रसाल के मार्गदर्शक, आध्यात्मिक गुरु और विचारक थे। बुंदेलखंड के अधिकांश राजा और जागीरदार मुगलों के दरबार में हाजिरी बजाते थे। उनसे किसी प्रकार की आशा करना व्यर्थ था। एकमात्र शिवाजी ही मुगलों से टक्कर ले रहे थे। जब शिवाजी आगरा जेल से निकलकर वापस रायगढ़ पहुँचे तो छत्रसाल ने उनसे भेंट की। शिवाजी के आदेश पर फिर से बुंदेलखंड आकर उन्होंने अनेक जागीरदारों और जनजातियों के प्रमुखों से संपर्क बढ़ाया और अपनी सेना में वृद्धि की। अब उन्होंने मुगलों से अनेक किले और शस्त्रास्त्र छीन लिए।
ये सुनकर बड़ी संख्या में नवयुवक उनके साथ आ गए। उधर औरंगज़ेब को जब ये पता लगा तो उसने रोहिल्ला खां और फिर तहव्वर खां को भेजा, पर हर बार उन्हें पराजय ही हाथ लगी। छत्रसाल के दो भाई रतन शाह और अंगद भी वापस अपने भाई के साथ आ गए। अब छत्रसाल ने दक्षिण की ओर से जाने वाले मुगलों के खजाने को लूटना शुरू किया। इस धन से उन्होंने अपनी सैन्य शक्ति में वृद्धि की। एक बार छत्रसाल शिकार के लिए जंगल में घूम रहे थे तो उनकी स्वामी प्राणीनाथ से भेंट हुई। स्वामी जी के मार्गदर्शन में छत्रसाल की गतिविधियाँ और बढ़ गईं। विजयदशमी पर स्वामी जी ने छत्रसाल का राज तिलक कर उसे राजाधिराज की उपाधि दी। बघेलखंड, मालवा, राजस्थान और पंजाब तक छत्रसाल ने युद्ध जीते। परिणामतः यमुना, चंबल, नर्मदा और टोंस के क्षेत्र में बुंदेला राज्य स्थापित हो गया। मध्य प्रदेश के छतरपुर शहर के पास महाराजा छत्रसाल की समाधि का निर्माण खुद बाजीराव पेशवा ने कराया था। जिन महाकवि।